नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज के वीडियो में। आज से अपन शुरू करने जा रहे हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के क्विज वीडियो। ठीक है, क्विज में जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं सभी लोग उनको अटेंड नहीं कर पाते हैं, तो उनकी सुविधा के लिए आज से ये वीडियो अपन शुरू करने जा रहे हैं, जिसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वीडियो के फॉर्म में अपने को देखने को मिल जाएंगे। तो आज का अपना टॉपिक रहेगा Veterinary Medicine. Veterinary Medicine के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपन यहाँ पे देखेंगे। पहला प्रश्न देखिए, एस्कोली जांच संबंधित है, यानी कि पूछना चाहता है एस्कोली टेस्ट जो होता है वो किस बीमारी से संबंधित है। एंथ्रेक्स, ब्रुसेलोसिस, रेबीज और टीबी ऑप्शन दे रखे हैं। तो अपन जानते हैं एस्कोली जो टेस्ट होता है वो एंथ्रेक्स के लिए किया जाता है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, एंथ्रेक्स हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हीमेचूरिया पता लगाने वाली जांच है। हीमेचूरिया के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है? हीमेचूरिया का मतलब क्या होता है, यूरिन के अंदर ब्लड का आना। तो यूरिन का टेस्ट किया जाता है ब्लड की उपस्थिति पता लगाने के लिए, तो इसका सही आंसर होता है बेंजीडाइन टेस्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से गैर संक्रामक बीमारी नहीं है, यानी ये पूछना चाह रहे हैं कौन सी बीमारी है जो संक्रमण से नहीं होती है। ऐसी बीमारियां दे रखी है और उनमें से एक बीमारी है जो गैर संक्रामक नहीं है। ठीक है, तो देखिए कैंसर संक्रमण से नहीं होती, हम जानते हैं। ठीक है, कीटोसिस भी एक, एक प्रकार की मेटाबॉलिक डिजीज है, वो भी संक्रामक नहीं होती है। डायबिटीज़ भी संक्रामक नहीं होता है, हार्मोनल डेफिशिएंसी से होता है डायबिटीज़। और फेसियोलोसिस, देखिए चौथे ऑप्शन में जो दे रखा है अपने को फेसियोलोसिस, ये फेसियोला के संक्रमण से होता है, जो कि एक जानवर से दूसरे जानवर में फैल सकता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, फेसियोलोसिस। ठीक है, क्वेश्चन में क्या पूछा है अपने से, गैर संक्रामक बीमारी नहीं है। ठीक है, गैर संक्रामक नहीं है, तो फेसियोलोसिस क्या है, गैर संक्रामक नहीं है। सही आंसर क्या हो गया इसका, फेसियोलोसिस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आफरे की जांच को आफरे की गैस को निकालने के लिए ट्रोकार कैनुला लगाया जाता है। Left paralumbar fossa, right paralumbar, right side में, चार चौथी रिब के पीछे, गर्दन में, ग्रसिका के आसपास। तो देखिए आफरे की गैस निकालने के लिए रूमेन को पंचर किया जाता है और रूमेन को पंचर करने के लिए ट्रोकार कैनुला का में लिया जाता है। तो रूमेन जो होता है जानवर के शरीर में लेफ्ट साइड में होता है। ठीक है, तो लेफ्ट जो पैरालंबार फोसा होता है वहाँ पे ट्रोकार कैनुला से रूमेन को पंचर किया जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा left paralumbar fossa. Next question देखिए, एक गाय ने अत्यधिक मात्रा में ठंडी दाल खा ली है, दाल खा ली है यानी प्रोटीन रिच सोर्स है दाल, वो उसने अत्यधिक मात्रा में खा ली है, अब दो दिन से कुछ नहीं खा रही तो उसे हो सकता है, ठीक है, इंडाइजेशन होगा। इंडाइजेशन किस प्रकार का हो जाएगा, प्रोटीन रिच डाइट उसने खाई है इसलिए उसको एल्केलोसिस हो जाएगा, यानी क्षारीय अपच हो जाएगा। ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, क्षारीय अपच। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बीमारी का झूठा प्रोग्नोसिस कहलाता है। झूठा प्रोग्नोसिस जो होता है उसे बोलते हैं अपन ग्रेव प्रोग्नोसिस, ठीक है। तो ग्रेव प्रोग्नोसिस इसका सही आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एफ्लाटॉक्सिकोसिस का कारण है। एफ्लाटॉक्सिन्स जो होते हैं वो एस्परजिलस से रिलीज होते हैं, एस्परजिलस फ्लेविस से। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? एस्परजिलस से एफ्लाटॉक्सिन्स रिलीज होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एलोपेशिया है, त्वचा पर गोल चकत्ते बन जाना। एलोपेशिया का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? बालों का झड़ना। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, बालों का झड़ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मायोसाइटिस संबंधित है। मायोसाइटिस क्या होता है? इन्फ्लामेशन ऑफ मसल्स। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? मांसपेशियों से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कुरु रोग का कारण है। कुरु रोग जो होता है, कुरु डिजीज वो होती है प्रियोन से, ठीक है। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? प्रियोन की वजह से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लंग प्लेग का कारण क्या होता है? लंग प्लेग जो होता है वो माइकोप्लाज्मा की वजह से होता है, सी बी पी पी जिसे कहा जाता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? माइकोप्लाज्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, माइसिस is ticks का संक्रमण, माइट्स का संक्रमण, जू का संक्रमण और मक्खियों का संक्रमण। तो मियासिस जो होता है वो क्या होता है? मक्खियों का संक्रमण होता है। सही आंसर क्या हो जाएगा इसका? मक्खियों का संक्रमण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से निमेटोड का उदाहरण है। तो निमेटोड जो होता है यानी राउंड वर्म की बात कर रहा है ये। ऑप्शन देखते हैं अपन, सिस्टोसोमा फ्लूक होता है, मोनिजिया जो होता है सेस्टोड होता है, फीताकृमि जिसे कहा जाता है, लंग वर्म जो होता है वो राउंड वर्म होता है। तो इसका सही आंसर क्या हो गया? Lung worm. Next question देखिए, पिट्टू एवं बिस्सी रोग संबंधित है। तो देखिए पिट्टू एवं बिस्सी रोग होता है इमेच्योर एम्फिस्टोम्स से, ठीक है। एम्फिस्टोम्स की जो अपरिपक्व अवस्था होती है उनकी वजह से। तो सही आंसर क्या हो जाएगा इसका? एम्फिस्टोम्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Thiabendazole is the drug of choice for. Thiabendazole जो होती है वो ड्रग ऑफ चॉइस होती है स्ट्रोंगाइलस के लिए, ठीक है। और फेसियोलोसिस के लिए ड्रग ऑफ चॉइस होती है ट्राइक्लोबेंडाजोल। तो सही आंसर क्या हो जाएगा इसका? स्ट्रोंगाइलस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फिर यहाँ पे हिमोंकस है। हिमोंकस जो होता है बार बार पोलवर्म कहा जाता है, ठीक है। ये एबोमेसम में पाया जाता है और ब्लड सकिंग पैरासाइट होता है। तो गाय के एबोमेसम का रक्त चूसने वाला परजीवी होता है हिमोंकस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मीजली बीफ का कारण होता है। मीजली बीफ जो होता है, बीफ मतलब कैटल का मीट, और कैटल में टीनिया सेजिनेटा होता है, ठीक है। तो टीनिया सेजिनेटा की वजह से मीजली बीफ होता है। तो इसका सही आंसर क्या हो गया? Taenia saginata. Next question देखिए, मीजली पोर्क का कारण है। मीजली पोर्क जो होता है वो टीनिया सोलियम की वजह से होता है सुअर में।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भेड़ में गिड का कारण होता है। भेड़ में जो गिड होती है उसका कारण क्या होता है? कोइन्यूरस सेरिबेलरिस, ठीक है, जो कि टीनिया मल्टीसेप्स की वजह से होता है, कोइनूरा कोइन्यूरस सेरिबेलरिस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गोबर में पके हुए चावल जैसे देह खंडों का मिलना लक्षण है। पके हुए चावल जैसे ग्रेविड प्रोग्लोटिड किसके होते हैं? मोनिजिया एक्सपेंसा के, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, मोनिजिया एक्सपेंसा इसका आंसर हो जाएगा।